दोस्तो मैं दबब्रत्तिगरी आज आपके लिए फिर पहले का वीडियो मैंने बताया था जो आज का वीडियो रहेगा कारा बनाने का तो ही आपके लिए एक नया टोपिक लेको रहा हूँ आज आप लोगों को मैं एक बात बोलना चाहता हूँ आपने हाजरो वीडियो देखे होंगे तो मैं गरेंड के साथ बोल रहा हूँ मेरा ऐसे टोपिक आप कभी नहीं देखे मैं यह नया फर्मूला अपना तरीका से यह बनाया हूँ एदबर फर्मूला एपलाई करके मेरा व अम्रूत का पत्ता अम्रूत आप लोग भलीवाती जानते हैं अम्रूत का पत्ता मिडियम टाइप का अम्रूत का पत्ता पाच्छे मैंने तोल लिया आपने देखा यह जिंदिगी हेल्दी रहने के लिए हमें प्लेनिंग करके ही जिना परेगा बिना प्लेनिंग का जिंद में यह आवार्नेश देने के लिए वीडियो बना रहा हूं दोस्तो तो यह जो मोसम बदल रहा है अभी यह मोसम बदलने के टाइम थन्डा गर्मी थन्डा गर्मी तो इस मोसम में आत्मी को पहुत सरा सर्दी खासी बुखार गले में खिस-खिस ठीके ना आप लोग तो किया यह एड़्बेडेस देखते देखते वह दुसरा सीज यूज़ करते है लेकिन अपना पेर पोदा से हरवाल लाइफ से हमारा पेर पोदा यह टोटाली नैसरेल चीज है यह नैसरेल चीज छे प्रोब्लेम से स्वद्दी कासी बुखार काप गले में खिस-कीज कितना भी प आखो का सामने ये अद्रग दिखाया और अम्रुत का पत्ता लिया आखो का सामने दिखाया और क्या ये कारी पता बोलते है इसको बोलते है कारी पता ठीक है ना कारी पता साउत इंडिया में बहुत जबर्दक यूज होता है हर खाने में कारी पता बहुत फाइदामन चीज है मैं यह पत्ता का फाइदा बोल के वीडियो लंबा नहीं कर रहा हूं दोस्तों सिर्फ बनने का कारा बनने का एकदम सही फर्मुला आपग्रेट भर्षन जैसे हमारा मुबाल में सप्टेर होता है न वो बिना कॉम्प्रीट करते करते फिर दूसरा आपग्रेट आजाता है मु पिने के बाद एक बाद जरूर कमेंस करना ना बोलियागा और दोस्तों को शेयर जरूर किजिए क्योंकि आवर हेल्थ इस आवर रियल वेल्थ और प्रिवेंशन इस बेटर दन क्यूर हम वीमार पढ़ने से पहले अगर प्रिवेंट ले तो कोई भी पिन्दमिक सिस्योसन म हमें उस खिला नहीं पाएगा हमारा सुरी ठीक है ना और हमारा बोडी वान टाइम एक मोगा है ठीक है यह नमी दमी किम्ती बाई गारी से बहुत दमी इंजिन है इसके साथ नाइन सभी मत किजिए उल्टा सिता मत खाईए चाय कोफी मैं बिनम्र रिकेश के साथ बोल रहा ह तो दोस्तों अभी आपको दिखाऊंगा चौथा इंग्रेटन उल्शी का पत्ता ठीक है ना पहला इंग्रेटन की कौन सा दिया अधरा दूसरा अम्रुत का पत्ता तिसरा कारी पता चौथा उल्शी का पत्ता ठीक है यह सरा मेरा प्लैनिंग किया हुआ आइटेम है एकदम 100% organic process में करता हूँ, free of cost organic fertilizer, आप भी सिखिए, दुसरों को सिखाईए, आनन्दी आनन्द मिलेगा दोस्तों, और चैनल में पहली बार है तो, प्लीज एक बार साथ करके रिखिए, टाइम और नॉलेज आपका बेकान नहीं जाएगा, तो दोस्तों, मैंने आपको सरा टोपिक दिखा दिया, क्या किया लिया, कैसे लिया, कहा से लिया, अभी आपको मैं दिखाता हूँ, यह दिखिए, अम्रुत का पता धोके इसको थोरा सा तोर तोर करके सोटा कर दिया, ठीक है ना, अभी देखिए, यह तुलसी का पता, यह भी धोके बाटी में रख दिया, ठीक है, यह है कारी का पत्ता धोके मेंने रेडी करके रखा, ठीक है ना, अभी दिखाएंगे आपको साथ में और क्या-क्या है, यह लॉंग होता है, लॉंग, यह लॉंग बहुत फाइदावन चीज है, आप देख लेंगे, तो दूस्तों, आपको सारा, मालब चौथा इससे पहले मेंने वीडियो को भी नहीं बनाया था, इसके लिए मेरा पुरा रो मेटेरियल हैविट हो गया, पत्ता को सोरके, पत्ता को पेश नहीं करना है, अभी अध्रक और यह गोलमेच्ची और लॉंग को थोरा सा हम आधा पेश कर लेंगे, पूरा पेश करने का जरू पत्ता जो बोलते है उससे, तो मैं एक हात में कैमेरा कर रहा हूं और दूसरी हात में सेस रहा हूं तो उसमें प्रोब्लम हो रहा है, तो भी मैं किसी को हायर किया, तो वो भी पेश कर दे रहा है, ठीक है न, आपको सही दिखाने के लिए, यह जिन्दिगी ना मिलेगी बारा इसको हेल्दी रखने का प्लेनिंग आपको खूद से करना परेगा, नहीं तो आपका पैसा डक्टर और नर्सी को में खा लेगा, तो दोस्तों यह कारा बनाने का दम जिदा जकता प्रूब फर्मूला, यह 500 ml का रही फ्लाक्स्टा, मैं इसमें 500 ml रखके दूंगा, त दिरे दिरे, इसको बनाने के रेडि होने के बाद मैं फ्लाक्स में रख दूंगा, कि की एक दरगेंटे के बाद वो थरा चाई के हिसाब से एही पिऊंगा, तो दूस्तों आपको भी मैं बूलूंगा, चाई कोफी के चोर के, ऐसे ही खारा बना के आप हर रोस खाएंगे न दिर में, आपको कोभी इमिनिटी पावार का डर नहीं रहेगा, ठीक है, और आप एकदम प्रिक्टिकली हेल्दी और स्वर्दी कासी बुखार से आप एकदम सही सलमत रख सकते हैं, तो देखिए, पहले मैंने नेमोक दे दिया, आपको एकदम वीडियो लाइब दिखा रह हैं, थेख़ा है, तो समझत र आप मी के लिए इश्रहउदी काफी हें, यहां पर देनगे, तुलसी का पत्ता, ठीक है, और साथ में देखिए, यह करी पत्ता, यह करी पत्ता भी इसमें देदेने, तो नमक मै ने जितना दिया, अग्दम क्योंकि क्या जितना वहां मैं आपको बीसियरचन हो अगस क्योंकि हैं। तो इसको न धिरे धिरे एक बार उताल आने के बाद उसके बाद धिरे धिरे आसको कमा देना है ठीक है एक बार उताला जाए पानी गरम हो जाए उसके बाद देखिए गैस को कमा ना है क्योंकि हरबरी नहीं करना है धिरे धिरे यह जो बनेगा एकदम रो मेटेरियल जो इसके अंदर है धिरे धिरे उहां से निकलेगा हरवरी करेंगे तो अच्छा नहीं बनेगा और धिरे धिरी इसका चाय का कालार आएगा यहापके तो चाय पत्ती दिया नहीं और चीनी भी नहीं आप गोलती से भी यहापके सुगार या चीनी मद दीजे ठीक है शिप ओई नमक्स ही बनेगा यह बहुत सेंटी और टेश्टी और हेल्दी यह गारा जो बनेगा तो हम बीस मीज में क्या करेंगे जब भी ओ थोड़ा धिमा हो जाएगा फिर थोड़ा गेस को बराएंगे उसको कम से कम 10 से 15 मिनिट रखने के बाद यह धिरे धिरे गेस को बरा लाएगा और फिर निचे जाएगा ऐसे करते करते 2-15 मिनिट अगर आपको इस से धिरे करना है धिरे कर सकते है गेस थोरा जाधा चाहेगा ठीक है ना क्या करेंगे इसको गेस एक दम कौम करके यहाँ पे एक मुख्या डाल दीजे उपर भाप निकल ना पाए कि यहाँ पे दुखाने के लिए मैं यह बरारम और घटार आओ ठीक है पानी को सुक ना परेगा तो भी इहाँ पे जितना पात्ता अध्राप और लोंग गोल मिट्ची दिया हूं उहाँ से पुरा मेटरेल इहाँ पे निकाल आएगा ठीक है ना धिरे धिरे तो निकाल आने के बाद तभ इसमें अग्दम जबद्दस टेस्ट और सेंट और कालार आएगा धिरे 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 कालार आना शुरू कर दिया तो दोस्तो हमारा जीवन खूद का डक्टर खूद है लेकिन हम उल्टा सिदा खाके यह जो मोसम बिगर रहा इसमें अगर कोई फ्रिज का पानी यह फर्मूला एपलाई कीजिए मैं गैरंटी के साथ बोल रहा हूं तीन दिन के अंदर आपका सुद्दी कासी बुकार गायव हो जाएगा अगर आप सुबह खाली पेट में सदने का पत्ता खा लेंगे ठीक है ना मैंने यह देखिए शकनी कर लिया वह जो बाद में बना ह तो उससे फीर में दोबारा बना सकता हूं ज़रूरत नहीं परेगा हमें दिखिए यह फ्लक्स हो गया 500 ml उससे भी घट गया तो मैं गिलास में थोड़ा बहुत ले लिया इससो किया करना है कैसे पीना है आपको मैं दिखाता हूं यहापे जो ग्लास में मैं लिया हूं यह कम यहापे कास का ग्लास में लेते तो आपको कालार जबस दस आता यह चाय जितना होता है चाय उतना एक देर घंटे में खाईए आप उससे ज़्यादा खा सकते है यह कोई बत नहीं है ठीक है यह दिखिए भाब जो उकाल रहे ना इहापे जो लियो बास पो निकाल रहा है एक दम तुरंत एक दिन के अंदर बहुत दबर दस फाइदा मिलेगा रिलीव मिलेगा अगदम सद्धिकासी बुखार से ठीक है यह भाब अंदर घुशाना परेगा और जब भी पीने लायक होका धिरे धिरे चाय जाए चा वो पानी पीजिये और आप तंदुरुस थो जा ठीक है ना तो दोस्तो मेरा यह टोपिक अगर आपको अच्छा लागे तो प्लीज एक लाइक और एक कॉमेंस करना ना भूलिएगा और दोस्तों को शेयर करके एक बिमार मुक्त समाज हेल्दी समाज गरने में मेरे साथ मदद किजिए और चैनल को सब्केप करके दूसरे को एक बार बोलिए जो हेल्दी रहने का एक चैनल है आप लोग देखिए हेल्दी रहिए दूसरे को हेल्दी रहने में मदद किजिए तही उद्देश्च से मैं वीडियो बना रहूं दोस्तों और ऐसे ही मेरा मुल चैनल का हेल्थ और वेल्द के टोपिक ही उपर ही मैं सारा बनाता हूं दूस्तों साथ में रहिए अगला बहुत सारा वीडियो आने वाला है हेल्थ और वेल्द के उपर आनंदी आनंद करेंगे और हेल्दी जीएंगे दूसरे को जिने में मदद करेंगे यही है चैनल का मक्सद तो दूस्तों अगला वीडियो तक फिर आप लोग हे थैंक यु